हावरुफिक्स वान प्लास कॉल वेटिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है वान प्लास के डिवाइस में कॉल वेटिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लेम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों कॉल वेटिंग दोस्तों यहाँ पर एक बहुड़ी इंपोर्टेंट फ्यूचर काम करते हैं आपकी डिवाइस में मानने जिए आप किसे के साथ बात कर रहे हैं तो अगर कोई दूसरे नंबर से आपको नोटिफाइप करते हैं कोई हो सकते हैं तो अब वहाँ में देख सकते हैं की आपको कोई इंपॉर्टेंट को आ रहा है तो यह फ्यूचर अगर आपके मोबाल पर सही तरह के से काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या solution करना चाहिए कैसे solve अगा problem इस वीडियो पर मैं आपको solution बताऊंगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें और अगर आप online पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message करें चलिए वीडियो शुरू करते तो दोस्तों यहाँ पर solution के साथ मैं आपको at the end of the video तीक है लास्ट में मैं आपको call waiting का setting बताने वाला हूँ तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले चीज़ आपको क्या करना है mobile को restart करना है setting पर जाना है और scroll down करते हुए apps and notification पर क्लिक करना है उसके बाद जाए दोस्तों आपके see all apps पर और यहाँ पर आपको search करना है आपका phone service ठीक है तो थोड़ा सा नीचे में जाए आपको मिल option पर उसके बाद आपको storage पर क्लिक करना है clear storage पर क्लिक करके okay कर देना है data clear हो जाएगा आपको जब okay करोगे उसके बाद बेक कीजिए बेक करने के बाद scroll down कीजिए ठीक है यहाँ पर आपको मिलेगा system reset option reset wifi mobile network और उसके बाद reset setting पर क्लिक करके mobile password डे दीजिए जैसी mobile password डेगा आपका सारे network setting reset हो जागा उसके बाद दोस्तों mobile को restart करते हुए जाए आपने mobile के डाइलर पर ठीक है डाइलर पर जाने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है three dots में setting पर जाना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर calling account सेलेक करना है more features caller ID and call waiting जाके आपको simply setting को enable कर देना है अगर enable दिखाई दर आए काम नहीं कर रहे तो off करके दुबारा से enable करना है उसके बाद काम कर जाएगा problem भी solve हो जाएगा by any chance अगर problem solve ना हो तो mobile को safe mode पे एक बार ठीक है सेफ मोड पर reboot करके देखे mobile को कैसे करना है प्रेस एन होल करना है अपने mobile के power button को switch off button मिल जाएगा power off के button पे दो सेकेंड क्लिक करके रखना है reboot to safe mode का option है okay करके आपको safe mode पे mobile reboot कर लेना है उसके बाद आपका problem solve हो चुका होगा by any chance अगर आपको अभी भी problem आते हैं तो दोस्तों सेटिंग पर जाए स्ट्रॉल डाउन कीजिए सिस्टेम पर जाके mobile software अपडेट कर लीजिए ठीक है ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को solve कर सकते हैं उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा थेंक्स रॉचिंग